Welcome to the learning world. Hello friends, हम यहाँ पर एक न्यू सीरीज़ लेकर आए हैं geography simplified of Khan sir. यहाँ पे ज्योग्राफी की जितनी भी वीडियोज़ होंगी Khan sir की, हम उनकी शॉर्ट समरी प्रोवाइड करेंगे और जैसा कि उन्होंने बोला उसी अकॉर्डिंग हमारा सिलेबस भी चलेगा। लिंक इस वीडियो की, इस प्लेलिस्ट की मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं geography simplified of Khan sir. पहला टॉपिक जो हम पढ़ेंगे वो होगा astronomy, दूसरा टॉपिक होगा जियोलॉजी, तीसरा टॉपिक हम टोपोग्राफी पढ़ेंगे और चौथा टॉपिक हम ज्योग्राफी पढ़ेंगे। तो अब हम अपने पहले लेक्चर की ओर बढ़ते हैं। हमारे पहले लेक्चर में हम astronomy से स्टार्ट करेंगे और इसके बाद हम हमारे आज के टॉपिक के नाम है formation of a star, end of a star, Chandrasekhar limit, colour of a star और क्वेश्चंस, जहाँ पे हम क्वेश्चंस होंगे जो आज के ही टॉपिक से निकाल के आपके सामने प्लेस करेंगे। लेक्चर वन में हम astronomy से स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि Khan sir ने भी यहीं से स्टार्ट किया। हम लेक्चर वाइज कंटेंट यहाँ पे देंगे तो उनके 85 लेक्चर्स की लिस्ट है, तो मेरे भी 85 लेक्चर्स की लिस्ट यहाँ पर होगी। उस प्लेलिस्ट की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। So let's start with our first topic of the day, formation of a star. Star कैसे बनता है? तो स्टार कैसे बनता है इससे पहले हम जानेंगे स्टार होता क्या है। What is a star? Star वो होता है जिसके पास खुद की ओन हीट होती है। They have their own heat, उनके पास खुद का प्रकाश होता है। They have their own light, they are in plasma state. जैसा कि आप जानते होंगे कि सूर्य हमारा ना ही सॉलिड स्टेट में है, ना ही लिक्विड, ना ही गैसियस स्टेट में। उसका टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है कि वो प्लाज्मा स्टेट में सर्वाइव करता है। प्लाज्मा मीन्स जब लाइटनिंग होती है तो वहाँ पे प्लाज्मा स्टेट का क्रिएशन होता है। सोलर विंड, लावा, फेविकोल, ये सारे प्लाज्मा स्टेट में होते हैं। और सन में न्यूक्लियर फ्यूज़न रिएक्शन चलती रहती है, मतलब कि हाइड्रोजन जो होता है वो फ्यूज़ होके हीलियम में कन्वर्ट होता रहता है। और जब यही हाइड्रोजन पूरी तरीके से हीलियम में कन्वर्ट हो जाता है तो उस स्टार की डेथ हो जाती है। अभी तक हमारा सूर्य पाँच अरब सालों तक जी चुका है, जबकि उसकी लाइफ दस अरब साल है। अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप अरब में नहीं लिखते हैं, आप मिलियन ईयर्स में लिखते हैं या फिर बिलियन ईयर्स में लिखते हैं। तो अभी तक सूर्य रफली फाइव बिलियन ईयर्स जी चुका है और उसकी लाइफ टेन बिलियन ईयर्स है। तो अब हम देखेंगे कि स्टार बनता कैसे है। शुरुआत में वहाँ पर एक विरल गैस का गोला होता है जिसे हम ह्यूज क्लाउड ऑफ गैसेस कहते हैं। और इस ह्यूज क्लाउड ऑफ गैसेस में जब बहुत ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स या फिर ग्रेविटेशन लगता है तो वह ग्रेविटेशन की वजह से एक लोकलाइज्ड लम्प्स ऑफ गैसेस जो कि स्मॉलर इन साइज होता है ह्यूज क्लाउड ऑफ गैसेस या फिर विरल गैस के गोले से एक नेबुला का फॉर्मेशन करता है।
नेबुला को हम हिंदी में निहारिका भी कहते हैं। और जब इंटेंस हीट और प्रेशर के कारण यह निहारिका में आग लग जाती है, तब एक स्टार का जन्म होता है। इस स्टार का फ्यूल हमेशा हाइड्रोजन से हीलियम में बदलता रहता है और 90% फ्यूल हाइड्रोजन से हीलियम में बदल जाता है तो यह स्टार एक रेड जायंट का रूप ले लेता है। सभी तारों की जर्नी यहाँ तक सेम होती है और इसके बाद तारे की अगली जर्नी इस बात पर निर्भर करती है कि वह कितना बड़ा या कितना छोटा है, और जिसे हम चंद्रशेखर लिमिट से मापते हैं। अगर वह तारा सूर्य से 1.44 टाइम्स से बड़ा होता है तो फिर हम उसे बिग स्टार कहते हैं या फिर बड़ा तारा कहते हैं, और अगर यह इससे लेस होता है तो उसे हम स्मॉल स्टार कहते हैं या फिर छोटा तारा कहते हैं। तो इससे आपको पता चल गया होगा कि हमारा सूर्य भी एक छोटा तारा है। तो सबसे पहले हम देखेंगे छोटे तारों की जर्नी कि छोटे तारे कैसे आगे की ओर बढ़ते हैं रेड जायंट के बाद, और उसके बाद हम बड़े तारों को देखेंगे। तो अब हम छोटे तारों की जर्नी जानेंगे। एक रेड जायंट के फॉर्मेशन के बाद हमारा आगे की जर्नी छोटे तारों की ऐसी होती है कि जब पंचानवे प्रतिशत फ्यूल उसका ख़त्म हो जाता है तो वह एक वाइट ड्वार्फ में तब्दील हो जाता है, और इसके बाद जब उसका पूरा फ्यूल हाइड्रोजन से हीलियम में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब कि 100%, तो वह एक ब्लैक ड्वार्फ का नाम ले लेता है या फिर ब्लैक ड्वार्फ में तब्दील हो जाता है। हम वाइट ड्वार्फ को श्वेत वामन और ब्लैक ड्वार्फ को काला वामन भी कहते हैं, और वाइट ड्वार्फ को हम जीवाश्म तारे के नाम से भी जानते हैं। वाइट ड्वार्फ सन से भी ज़्यादा छोटा होता है और ब्लैक ड्वार्फ उससे भी ज़्यादा छोटा होता है। अब हम जानेंगे कि बड़े तारे जो सूर्य से 1.44 टाइम से भी ज़्यादा बड़े होते हैं, उनकी एंडिंग जर्नी क्या होती है, कैसे वो एंड होते हैं। So now we will talk about the stars bigger than 1.44 times of the sun. Here again we have a red giant. यहाँ पर हमारे पास एक बार फिर से रेड जायंट है, जहाँ तक हम पहुँच चुके थे वहाँ तक सभी की जर्नी सेम होती है। इसके बाद यह रेड जायंट एक अभिनव तारा का रूप ले लेता है, जिसे हम सुपरनोवा कहते हैं। इसे हम विस्फोटक तारा या एक्सप्लोजिव स्टार भी बोलते हैं। और ब्लास्ट होने के बाद वह चार तरीके से बदल सकता है। अगर ब्लास्ट होने के बाद भी साइज उसका बड़ा रहता है तो बड़े साइज के साथ वह एक न्यूट्रॉन स्टार बन जाता है, जिस पे कोई भी चार्ज नहीं होता है। अगर वह न्यूट्रॉन स्टार नहीं बना तो उससे थोड़ा सा छोटा साइज होगा तो वह एक पल्सर बन जाता है। अगर वह पल्सर भी नहीं तो उससे थोड़े छोटे साइज में वह एक क्वेसर का रूप ले लेता है, या फिर अगर वो बहुत ज़्यादा छोटा हुआ तो फिर वह एक ब्लैक होल का रूप ले लेता है।
तो अगर बहुत बड़ा साइज रहा तो वह एक न्यूट्रॉन स्टार बनेगा, अगर वह उससे भी छोटा रहा तो पल्सर या फिर क्वेसर बनेगा। यहाँ पर पल्सर और क्वेसर बहुत ही तेज़ी से मूव करते हैं, दे मूव वेरी फास्ट। और ब्लैक होल ऐसा होता है कि वह कुछ भी एब्जॉर्ब कर सकता है, इवन लाइट जो होती है वो उसे भी एब्जॉर्ब कर सकता है। यह बहुत ही छोटा होता है, तो बहुत ही छोटा हुआ तो इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी, और डेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी तो इसका मास भी बहुत ज़्यादा होता है। और इसके चारों ओर हम देखते हैं एक वाइट होल नामक चीज़ होती है जो कि काफ़ी चमकीली होती है। तो ऐसा मानते हैं कि जैसे कि ब्लैक होल सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेता है तो वाइट होल है जहाँ से सब कुछ बाहर आता है, पर अभी तक इस पर कुछ भी हमें नहीं मिला है साक्ष्य। अब हम जानेंगे चंद्रशेखर लिमिट के बारे में। जैसा कि हमने देखा कि डिफाइनिंग जो पॉइंट था वो 1.44 था। अगर सन के 1.44 से कोई तारा बड़ा होता है तो उसे बिग स्टार हम बोलते थे, और अगर वह उससे छोटा हुआ तो फिर हम उसे स्मॉल स्टार बोलते थे। और उसी पे डिपेंड था कि स्टार की जर्नी कैसी होगी। तो जो दो टाइप के होते हैं तारे, बिग स्टार, स्मॉल स्टार। अगर वह बिग स्टार हुआ तो फिर हमने देखा कि वह कैसे बदलेगा, वह पल्सर बन सकता है, वह क्वेसर बन सकता है, वह न्यूट्रॉन स्टार बन सकता है, वह ब्लैक होल बन सकता है। जबकि अगर वह स्मॉल स्टार हुआ तो हमने देखा कि कैसे वह एक वाइट ड्वार्फ और उसके बाद 100% हाइड्रोजन का हीलियम में कन्वर्जन हो जाने के बाद वह एक ब्लैक ड्वार्फ बन जाता है। आइए अब जानते हैं कलर ऑफ अ स्टार के बारे में। अब हम जानेंगे कलर ऑफ अ स्टार के बारे में। अगर एक तारे का कलर रेड होता है, इसका यह मतलब हुआ कि वह तारा नॉर्मल टेम्परेचर पे है, वह ना तो एवरेज टेम्परेचर पे है ना ही बहुत हाई टेम्परेचर पे है। एक नॉर्मल टेम्परेचर का तारा रेड दिखता है, जैसा कि हमारा सूर्य, सन भी एक रेड स्टार होता है। और हम कैसे पता करते हैं कलर? कलर पता चलता है सरफेस टेम्परेचर या पृष्ठ तापमान के वजह से। जिन तारों का टेम्परेचर एवरेज होता है यानी कि मीडियम में होता है, वह तारे हमें वाइट कलर के दिखते हैं। और जिन तारों का टेम्परेचर काफ़ी हाई होता है, बहुत ही ज़्यादा हाई, नॉर्मल टेम्परेचर यहाँ पे जो हमने बोला रेड स्टार्स के लिए, वो भी 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। तो यहाँ पे कुछ नॉर्मल जैसा नहीं होता है, नॉर्मल टेम्परेचर भी बहुत हाई होता है। और हाई तो आप सोच सकते हैं कि कितना ज़्यादा हाई होता है। और जो काफ़ी हाई टेम्परेचर वाले स्टार्स होते हैं वह हमें ब्लू कलर के दिखते हैं। हमसे सबसे करीबी तारा, मतलब कि सूर्य से सबसे करीबी तारा प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। जहाँ तक पहुंचने में 2.5 ईयर समय लगेंगे अगर हम स्पीड ऑफ लाइट से जाते हैं। अब हम इसके बाद आज के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। जैसा कि मैं आपको बीच-बीच में बताता रहा कि पल्सर और क्वेसर कैसे थे, ब्लैक होल कैसा था, एक रेड जायंट क्या था, एक सुपरनोवा क्या था, इन सभी पे रिलेटेड हम क्वेश्चन अभी पुट करेंगे। So now we will discuss today's questions. The first question is which stars move very fast? So as you know, which stars move very fast, these are pulsars and quasars which move very fast. The next question is sun will be the red giant after how many years? So I have told you, मैंने आपको बताया है कि सन 5 अरब या फिर 5 बिलियन ईयर्स रफली जी चुका है। तो 5 अरब साल और जीने के बाद वह एक रेड जायंट में बदल जाएगा। और जैसा कि सन एक छोटा स्टार है तो वो रेड जायंट में बदलने के बाद वाइट ड्वार्फ और उसके बाद ब्लैक ड्वार्फ में बदल जाएगा। इसके बाद कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रेड जायंट, तो अगर हम रेड जायंट की कैरेक्टरिस्टिक में जानते हैं, जाते हैं तो यह एक बिग साइज का होता है, जैसा कि एक स्टार फॉर्म होता है और उसके बाद रेड जायंट फॉर्म होता है जब 90% हाइड्रोजन हीलियम में बदल जाता है, यानी कि फ्यूल का कन्वर्जन काफ़ी ज़्यादा हो चुका होता है। तो हम रेड जायंट में जानते हैं कि लेस फ्यूल होता है और इसका साइज बड़ा होता है। Next question is which star is explosive star. तो जब सन से काफ़ी बड़े होते हैं, सन से 1.44 टाइम्स भी बड़े होते हैं स्टार, तो वह बड़े स्टारों की कैटेगरी में जाते हैं और वो एक सुपरनोवा फॉर्म करते हैं और उस सुपरनोवा को हम अभिनव तारा, विस्फोटक तारा या एक्सप्लोजिव स्टार भी कहते हैं। Next question is colour of a star depends upon. Star का कलर किस पे डिपेंड करता है? तो स्टार का कलर उसके पृष्ठ तापमान या फिर सरफेस टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। Next question is which colour do have do high temperature stars have. तो हमने यहाँ देखा कि अगर नॉर्मल टेम्परेचर है तो वह रेड स्टार होता है, अगर ज़्यादा टेम्परेचर है उससे भी एवरेज टेम्परेचर है तो वह वाइट दिखता है, और अगर हाई टेम्परेचर है सबसे ज़्यादा तो वह एक ब्लू स्टार होता है। इसके बाद sun is in which state, sun कौन से स्टेट में होता है? तो वह एक प्लाज्मा स्टेट में होता है। और व्हाट इज़ चंद्रशेखर लिमिट? तो चंद्रशेखर लिमिट 1.44 टाइम्स ऑफ सन होती है। Thank you for watching my video. Please like, share and subscribe in the case you like this video. Thank you.